तो कैसे हैं आप सब। और आज है इकतीस मई और आज से हमारी ऑफिशियल ट्रिप चालू हो रही है Kedarnath के लिए। तो अभी हम लोग बैठ चुके हैं ट्रेन में। पहले तो हमको haridwar पहुंचना है। haridwar में पहुंचने के बाद थोड़ा बहुत हम लोग घूमेंगे क्योंकि हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है। हमारी ट्रेन है तीन बजे haridwar से ऋषिकेश के लिए हमको निकलना है। तो जितना भी टाइम मिले हम लोग उसमें जितना भी हो सके उतना घूमेंगे और आप लोगों को दिखाने की कोशिश करूंगा कि हमने क्या-क्या देखा, क्या-क्या घूमा। तो चलिए चलते हैं।
तुम हम नम सा है मौसम।
तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं अभी हम लोग पहुंच चुके हैं haridwar रेलवे स्टेशन पे और ये वाकई बहुत बड़ा और अच्छा रेलवे स्टेशन था। साफ़ सफाई बहुत ही ज़्यादा थी इस रेलवे स्टेशन पे। देख सकते हैं ये कुछ बाहर का व्यू है। तो रेलवे स्टेशन से टेम्पो लेने के बाद अब हम लोग आ चुके हैं हर की पौड़ी पे। देख सकते हैं हम लोग सारा सामान साथ ही लाए थे अपने, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं था। हमको इस वापस स्टेशन भी जाना था। तीन बजे की ट्रेन थी और अभी बारह बज रहे थे, हमारे पास दो तीन घंटे थे। तो देख सकते हैं अभी हम पहुंच चुके हैं हर की पौड़ी पे और यहाँ स्नान करना बहुत ही ज़्यादा पवित्र माना जाता है। मतलब haridwar आए और आप हर की पौड़ी में नहीं नहाए तो आपका haridwar आना पूरा सफल नहीं माना जाता। तो अभी हम लोग आए haridwar और यहाँ पे आ चुके हैं हर की पौड़ी पे नहाने के लिए। बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी यहाँ पे, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कितनी ज़्यादा भीड़ है। तो अभी हम लोग आ चुके हैं नीचे घाट के किनारे पे। घाट ही मानिए एक तरीके का, ये पक्का घाट। तो देख सकते हैं ये सामने बंदा एकदम जाली के उस तरफ नहा रहा है। ये यहीं पे रहता होगा भाई, इतनी तेज़ बहाव में हम तो नहीं नहा सकते, हम लोग तो जाली के इसी तरफ नहाएंगे। तो हम लोगों ने अपने कपड़े वपड़े उतारे और Ganga जी में डुबकी लगा ली और बहुत ही ज़्यादा ठंडा पानी था Ganga जी का। और अब हम लोग नहा धो के आ चुके हैं ऊपर। और मैं आपको ऊपर से एक और बार दिखा दूं कि कितना बड़ा घाट है ये। देख सकते हैं आप, उस कोने से उस कोने तक लोग ही नहा रहे हैं। बहुत ही बड़ा घाट था ये। और घाट के किनारे रोडों पे आपको बहुत सारी ऐसी दुकानें दिख जाएंगी जिस पे ये सब सामान मिलते हैं, जैसे माला वाला, कपड़े वपड़े, ये सब बहुत सारा सामान जो है आपको मिल जाएगा। और कट्टी भी मिल जाएगी जिसमें आप Ganga जल भर के ले जा सकते हैं आराम से।
नहाने के बाद हम लोगों ने अब थोड़ा बहुत खाना पीना खाया। तब तक हमारी ट्रेन का टाइम हो गया था तीन बजे, तो हम वापस स्टेशन आए और अपनी ट्रेन पकड़ी ऋषिकेश के लिए। तो ऋषिकेश का व्लॉग मिलेगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
तुम हम नम सा है मौसम, गुमसुम ऐसी।